हिल्लो फ्रेड्स वेलकम बैक टू आवर निव व्यूडियो तॉप फ्रेड्स आज किस व्यूडियो मैं आपको आपके क्छ गलतियों के बारे में बताने वाला नहों जो कि आपके बेबी पेरोट के लिए जानलेवा सावित हो रहा है और वो मिस्टेक्स क्या है जानने के लिए बीडियो में एंड तक बने रहे हैं और बीडियो को शुरू करने से पहले आप से भी से एक छोटी सी रूकेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए आए चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथी नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके और पसेट कर ले ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाते चलिए दोस्तों आज किस वीडियो को हम सुरू करते हैं सो फ्रेंट्स आज का वीडियो बेसिकली उन लोगों के लिए है जिनके बेबी पैरोड का एज अभी दो मेने या उससे जादा हो रहा है क्योंकि बेबी पैरोड जैसे जैसे बड़े होते उतनी ही जादा इनकी केर करनी पड़ती है यहीं पर नए वर्ड आउनर्स गलती कर देते हैं जिस बज़ा से बेबी पैरोड की जान चली जाती है सबसे पहले तो अगर आपके पास अभी छोटे बच्चे हैं like 20 days, 30 days तो भी आप इस वीडियो को end तक जिरूर देखिए ताकि आगे चलकर आप ये गलतिया करने से बचे अभी हम आपके first mistake की बात कर लेते हैं ये mistake सबसे बड़ी गलती है जो कि लगवग हर वो लोग करते हैं जो कि first time तोता का बच्चा अपने घर लेकर आए हैं क्या होता है कि जब बिबी पैरोड धाई से 3 महने का हो जाता है तब से ये अपने पंकों को फैला कर उड़ने की कोशिस करता है और जैसा कि अभी गर्मी का मौसम आ रहा है और आप अपने रूम में फैन आउन करके रखते होंगे तो कई बार क्या होता है कि बिबी पैरोड रनिंग फैन को देखकर उसी तरब उड़कर चला जाता है और चालू फैन में जाने का मतलब आपको तो पता ही होगा जैसे कि ये मेरा 75 डेल्स का अलेजेंडर पैरोड है जो की दीरे दीरे फैन करना सीख रहा है और आप वीडियो में देख सकते हैं कि कैसे ये फैन को चलते देख रहा है क्योंकि birds moving object की तरब जल्दी attract होता है इसलिए अगर आप चाते आपका पैरोड सेफ रहे तो जब भी आप रूम में फैन आउन करते हैं तो बिबी पैरोड को केस में रखकर ही आउन करें एक बड़े साइस का केस ले लीजे डेर से 2 फीट का जिसका purchasing link मैं इस वीडियो के description box में दे दूँगा दूसरी चीज अब तक आप अपने बिबी पैरोड को खुले में terrace पर ले जाते थे बट अब उसे खुले में भी नहीं ले जा सकते क्योंकि वो उड़कर भाग भी सकता है बट ये जादा दूर तक उड़कर नहीं जाएगा कुछ दूर जाकर ही गिल जाएगा फिर astray dogs या cats इस पर attack कर सकता है इस एस में इनके wild में survive करने के chances बहुत कम है इसलिए अगर आपको अपने baby parrot को छट पर ले जाना हो तो भी उसको case में रख कर ही ले जाना है mistake number two जैसे जैसे baby parrot बढ़े होते हैं इनकी सरारते उतनी ही चादा बढ़ती जाती है क्या होता है कि जब ये धाई महिने के या उससे ज़्यादा एस के हो जाते हैं तब ये box में नहीं रहना चाता आप बार बार इसे box में डालोगे ये बाहर निकल कर राज आएगा और घर में बहुत सारे ऐसे चीज़े है जिसे ये काट देता है नुकसान पोचा देता है और आप परेसान होकर अपने baby parrot को case में डाल देते हो आप अपने baby parrot को case में रख सकते हैं बट हमेशा उसको case में नहीं रखना है क्योंकि अभी भी इसकी growth पूरी तरह नहीं हुई है थोड़ी देर के लिए कि इसे case में रखिए फिर बाहर निकाल देना है अगर आप हमेशा हर समय अपने bird को case में रखोगे तो वो stress में रहेगा जिससे की उसकी life कम जाएगी और नहीं वो आपके साथ friendly रहेगा दूसरी चीज़ अगर आपका parrot आपके चीज़ों को नुकसान पहुचा रहा है तो उसको natural bird toys दीजिए जिसका purchasing link मैं इस वीडियो के description box में दे दूँगा mistake number 3 baby parrot को self-feed की training ना देना ये mistake वो लोग ज्यादा करते हैं जोकि first time baby parrot लिये हैं ये क्या करते हैं कि अपने baby parrot को hand feeding कराते जाते हैं self-feed की training बिल्कुल भी नहीं देते आपको लगता है कि ये age के साथ खुद पर खुद खाना सीख जाएगा बट ऐसा होता नहीं है अगर आप सही time पर अपने baby parrot को self-feed की training नहीं दोगे तो वो कभी भी self-feed पर नहीं आएगा और उसे आपके हाथों से खाने की आज़त लग जाएगी कुछ दिन पहले ही मेरे एक वीवर से इस सीच को लेकि मेरी बात हुई थी उनके parrot का age एक साल से जादा हो रहा है और अब तक वो अपने parrot को hand-feed कराते हैं अगर ये hand-feed नहीं कराएंगे तो उनका parrot भूका मर जाएगा लेकिन खुद से नहीं खाएगा तो ये गलती आपको नहीं करनी है अभी आपके baby parrot का age ढाय महिने तीन महिने हो रहा होगा और यही सही time है उसको self-feed की training देने का बट baby parrot को hand-feed से self-feed पर लाने का एक process होता है जिसका वीडियो में जल्दी अपने channel पर डाल दूँगा mistake number 4 जैसे जैसे baby parrot के body वो feather आ रहा है उतना ही वो itching करता है पूरा दिन वो खुद को खुजलाता रहता है उसके feather में से white powder बहुत ज़्यादा निकलता है और बहुत ज़्यादा अस्मेल करता है यह चीज़ देखकर आप अपने baby parrot को नहला देते हैं आप नहला सकते हो अगर आपके baby parrot का age 3 months हो रहा है या फिर उसके body पर full feather आ चुका है लेकिन उससे पहले bathing नहीं देना है baby parrot को first बात कैसे देना इस topic पर मैंने एक detail वीडियो बना रखा है जिसका link मैं इस वीडियो की description box में दे दूँगा तो आप जाकर देख लेना mistake number 5 2-2-3 months की age में आने के बाद baby parrot box में नहीं रहना चाहते बार-बार आप उसे box में रखते हो बार-बार वो बाहर निकल आता है box से निकल कर घर में इधर उधर घुमता रहता है जिसका हमें पता तक नहीं चलता और अंजाने में कई बार ये हमारे पैर के नीचे दब जाते हैं जिससे इनकी देथ हो जाती है leg fracture हो जाता है बहुत टैप से problem हो सकती है इसलिए अभी से अपने baby parrot की बहुत ज़्यादा care करनी पड़ेगी और अगर गलती से आपका पैर baby parrot के उपर आजा है और वो चल ना पा रहा हो, खाना नहीं खा रहा हो तो उसको बेटनेरी क्लीनिक ले जाना है जहाँ पर उसका proper treatment होगा mistake number 6 अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो उनसे baby parrot को दूर रखना है क्योंकि कई बार खेल खेल में बच्चे उसको नुकसान पोचा देते हैं और ये incident मेरे एक वीवर के साथ हो चुका है इसलिए ये point मैं इस वीडियो में mention कर रहा हूँ mistake number 7 अकसर लोग baby parrot ये सोच कर लेते हैं कि वो बड़ा होकर talking करें आपकी हाथ पर बैठें आपकी सारी बात मानें पर ऐसा कई बार नहीं होता है ना तो वो आपकी बात मानता है ना ही बात करना सीखता है ना ही आपके हाथ पर बैठता है क्योंकि आपने starting से अपने parrot को किसी चीज की training नहीं दी ना ही उसको थोड़ा सा भी time दिया हमेशा आपने उसको case में रखा अगर आप हमेशा अपने parrot को case में बंद करके रखते हो तो उनमें aggression बढ़ जाता है और जब भी आप उसके पास जाओगे तो वो काटने को दोड़ेगा इसलिए अभी से ही अपने बेबी parrot को हर चीज की training दीजिए पैरोट ट्रेनिंग पर मैंने एक playlist बना रखा है जिसमें पैरोट टॉकिंग training की वीडियो पैरोट हैंटेम training की वीडियो पैरोट के वाइटिंग हैविट को कैसे बंद करना है पैरोट से दोस्ती कैसे करना है ये सारी वीडियो उस playlist के अंदर मिल जाएगे उस playlist का link मैं इस वीडियो के description box में दे दूँगा आप जाकर देख लेना mistake no.8 जब बेबी पैरोट फ्लाई करने लगता है तो कुछ लोग उसके बंग को काट देते हैं जो की गलत है इस age में बेबी पैरोट के wings को काटने से वो बहुत ज़्यादा डर जाता है अस्ट्रेस में चला जाता है इसलिए दो से तीन मेंने की age में बेबी पैरोट के wings को नहीं काटना है wings को ना काटने का एक benefit है आप अपने बेबी पैरोट को free fly training दे सकते हैं जो कि मैं अपने बेबी पैरोट को दे रहा हूँ सो फ्रेंट्स इस तरह आज मैंने आपको आपके 8 गलतियों के बारे में बताया जो कि अपने बेबी पैरोट के साथ नहीं करना है सो आज की वीडियो में बस इतना ही उमीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफी कुछ से की ने को मिलाओ तो आज की वीडियो को हम यहीं पर wind up करते हैं